नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि post office P P F योजना में बहत्तर हजार जमा करने पर मिलेंगे उन्नीस लाख बावन हजार सात सौ चालीस रुपए रुपए इतने साल बाद। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के समय में अगर कोई निवेश करने के बारे में सोचता है तो उसके मन में यही ख्याल आता है कि उसे निवेश पर अच्छा रिटर्न मिले और उसका पैसा सुरक्षित हो। आज हम आपको एक ऐसे ही सुरक्षित निवेश विकल्प के बारे में बताने वाले हैं। हम बात कर रहे हैं post office की बचत योजनाओं के बारे में। post office अपने ग्राहकों के लिए कई सेविंग स्कीम्स चलाता है। उन्हीं में से एक है post office P P F scheme. इस योजना में देश के कई लोगों ने अपना पैसा निवेश किया है। लंबे समय अवधि के लिए पैसा निवेश करने वालों के लिए यह सबसे अच्छा विकल्प है। फिलहाल इस public provident fund scheme में सालाना सात दशमलव एक प्रतिशत की हिसाब से कंपाउंडिंग ब्याज दर दी जा रही है। पाँच सौ रुपये से खुलवाएं खाता। Post office की P P F योजना में आप कम से कम पाँच सौ रुपये से खाता खोलकर निवेश शुरू कर सकते हैं और अधिकतम निवेश की बात करें तो आप एक दशमलव पाँच लाख तक सालाना जमा कर सकते हैं। वहीं ई ई कैटेगरी की इस स्कीम में तीन तरह से ब्याज भी बचाया जा सकता है। पब्लिक प्रोविडेंट फंड अकाउंट पंद्रह साल में मैच्योर होता है, उसके पहले आप P P F खाते से पैसा नहीं निकाल सकते हैं। पंद्रह साल के बाद आप इसे पाँच से पाँच साल के लिए आगे बढ़ा सकते हैं। साथ ही post office की इस सचमे में आपको लोन की सुविधा भी दी जाएगी, जिसकी शर्त यह है कि जितने पैसे जमा करते हैं उस राशि का पच्चीस प्रतिशत तक लोन मिलेगा और यह लोन आपको खाते के एक साल पूरा होने के बाद मिलेगा। ऐसे मिलेंगे मैच्योरिटी पर एक करोड़ रुपए। अगर आप भी post office की P P F योजना में निवेश कर एक करोड़ रुपए कमाना चाहते हैं तो आपको हम बता रहे हैं इस तरह से निवेश करना होगा। जैसे कि आपको बताया, अगर आप हर दिन दो सौ रुपए का निवेश करते हैं तो महीने के छह हजार रुपए जमा करने होंगे। ऐसे में अगर आप पंद्रह साल तक हर महीने छह हजार रुपए का निवेश करते हैं तो कुल निवेश दस लाख अस्सी हजार रुपए का होगा। कैलकुलेशन के हिसाब से इस जमा राशि पर आपको सात दशमलव एक फीसदी ब्याज दर के हिसाब से मैच्योरिटी पर कुल उन्नीस लाख बावन हजार सात सौ चालीस रुपए मिलेंगे, जिसमें केवल ब्याज के रूप में आठ लाख बहत्तर हजार सात सौ चालीस रुपए मिल जाएंगे। टैक्स छूट का मिलेगा लाभ।
Post office की तरफ से शुरू की गई यह पब्लिक प्रोविडेंट फंड योजना ई कैटेगरी में आती है। ई कैटेगरी का मतलब होता है कि निवेश की गई राशि पर इनकम टैक्स की धारा अस्सी सी के तहत एक दशमलव पाँच लाख रुपए की छूट मिलती है। इसकी मदद से आपको कोई टैक्स नहीं देना होता है, यानी इन्वेस्टमेंट, इंटरेस्ट रिटर्न और मैच्योरिटी तीनों में टैक्स की बचत होती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेयर ज़रूर करें और SK education चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।